हेलो फ्रेंड्स मैं मन्जू आपका फिर से एक बार वेलकम करते हैं आपके अपने यूटूब चैनल मन्जू की बगिया में फ्रेंड्स ये देखिए पुदीना लगा है ये पुदीने को पौधा है मैंने इसको अपनी क्यारी में लगाया है इन दिनों इनकी ग्रोध जादा हो जाती है देखिए फ्रेंड्स कितने धेर सारे लगे हुए है ये गर्मी में होते हैं ये कई तरह से फाइदे मंद हैं ये ठंडे माने जाते हैं अगर किसी को गर्मी लगी हो तो इसके पत्तों का रस आप पिला दें उसकी गर्मी शान्त हो जाती है इसको चटनी में जबत में गन्य के जूस में अक्सर लोग लेते हैं आज मैं आप लोगों को ये पुदीना लगाना बताऊंगी जो हमारे नए गार्डनर हैं वो इसको जरूर लगाएं इसको लगाने के लिए कोई ज्यादा मेहनत नहीं है आप इसका कहीं से भी एक जड़ ले आएं देखिए इसको मैंने तीन-चार साल पहले लगाया था ये तीन-चार सालों से मेरे गार्डन में लगा हुआ है और ये जड़ से फैलने वाला पौदा है कितना तो मैंने इसको खाड़ खाड़ कर फेक दिया लेकिन जब इसकी सीजन आती है तो ये अपने आप ग्रोफ्ट कर लेता है हलाकि ये फाइदे मंद है इसलिए हम इसको हटाना नहीं चाहते हैं ये हमारे बहुत यूज का है आईए हम आपको आप फुदीना लगाना बताते हैं दोस्तों आप इसको कहीं से भी एक जड़ ले आए देखिए मैं यहां से एक जड़ उखाड लेती हूं देखिए मैंने इसको खाड लिया है अब आप इसको बहुत आसानी से लगा सकते हैं आप इसको चाहें नर्सरी से ले आए अगर नर्सरी नहीं जा सकते तो आप किसी कहां से भी एक ऐसा पौधा ले ले जिसमें थोड़ी जड़ होनी चाहिए आप इसको लगाएंगे यह तुरंत लग है जिस तरह से मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है गमला किस तरह से फिल करना है मिट्टी किस तरह उसमें लगानी है यह देखिए मेरा गमला तयार है अब हम इसमें यह पूदी नहीं लगाएंगे आप ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स मिट्टी भूर्भूरी होनी चाहिए थोड़ा सा गड़ा किया और इसमें मैंने इसको इसी तरह लगा दिया देखिए इसमें इसकी जड़ है इसको भी बठा देखते हैं इसको लगाना कोई कठिन काम नहीं है देखिए मैंने लगा दिया है एक और देखिए दोस्तों मेरा पुदीने का पौधालक कर त्यार हो गया है अब इसमें हम उपर से थोड़ी मिट्टी डालते हैं पानी डालते हैं पानी इसको साइट से दें अभी इसके पौधों पर पानी ना दें आप जिन नया पौधा जब भी लगां कि इसको शाइट से पानी दें दें देखिए दें इसको पानी दे दिया है यह पुदीना मेरा लग गया है आप भी इसी तरह लगाएं और आपके गार्डन में पुदीना इस समय हो तो आपके बहुत काम आएगा फ्रेंड्स मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक